ग्लोबल टीवी में आप सबका स्वागत है आज हम डॉक्टर के जरिये फिटनेस के बारे में जानेंगे और हमारे अंदर के रोग के बारे में और एक खास बीमारी के बारे में भी ये बताने के लिए हमारे स्टूडियो में आये हैं डॉक्टर तिरूर नरायन मूर्ती जी वेल्कम डॉक्टर साब नमास्ते डॉक्टर, वैसे हम सभी जानते हैं, राइन डिजीज के कई सारे नाम हैं, अल्साइमर्स, नियो कलोजम, पार्किंग सन, शौट टर्म मेमोरी लॉस, इसके अलावा जिसे हम नहीं जानते हैं, ऐसी भी कोई राइन डिजीज है, दॉक्टर? यह अपकोर्स, आपने जो बताया है, वो राइन डिजीज ही है, पर इन सब के अलावा, एक बहुत ही डेंजरस डिजीज भी है, यह गोंग तो सी अ ब्लीडिंग डिसॉर्डर, लॉक अ दिस विजूल, आपने इस वक जो फर्स विजूल देखा, उसमें नमल हुमन बोडी में चोट लगने पर कुछी दिर में ब्लड क्लॉट हो जाता है, लेकिन सेकेंड विजूल में ब्लड क्लॉट नहीं होता, इस इस थ्रॉमस्थेनिया, करोणों में से एक या दो लोगों को यह डिजीज होती है, एक छोटा सा भी गहाव लगने पर जिंदगी को खतरा है, डॉक कोई भी छोटा सा घाव होता है, तो पांच मिनिट में आप बेहोश हो जाते हो, अगर गहाव एक सेंटीमेटर गहरा हो गया और चेस्ट, नेक, हैट ऐसी जगह पर घाव हो गया, तो आप कंफर्म डेथ मारी है, मतलब जिन्हें ऐसी डिजीज है, उन्हें छोटी से भी चो कोई घाव ना हो और वो सेफ रहें, आप हमारे हाँ आए और एक बहुत यची सला दी, उसके लिए धन्यवाद डॉक्टर, तैंक यू, इस डिजीज के साथ हमारे राजजी में जीने वाले कितने लोग हैं, कितने होंगे कह नहीं सकता, लेकिन आज से 15 साल पहले, जब मैं तंजावुर में था, एक बच्चे को उसके पापा हमारे हाँ ट्रीटमेंट के लिए लेकर आए थे, आज दो पहर में खेलते समय इसे चोट लग गई डॉक्टर साब, छोटा घाव समझ कर हमने ध्यान नहीं दिया, लेकिन इसका खुन बहना रुखी नहीं रहा, मुझे ग और रिपोर्ट फैक्स करने के लिए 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 इस वेरी आजिंट, आपके बच्चे को थ्रॉमस्थीनिया ब्लीडिंग डिसॉर्डर है, यह बहुते रेर डिजीज है, बच्चे का शरीर अगर कमजोर है और उसमें ग्लाइको प्रोटीन लेवल लो रहता है, तो थ्रॉम और आपके लड़के को एक्स्टरनल थ्रॉमस्थीनिया है, इस वक्त तो उसे एक छोटा सा घाव लगा था, इसलिए हम उसे बचा पाए, अगर यह चोट बड़ी होती, तो उसके जिन्दगी को खत्रा हो सकता था, अगर यह बच्चा जिसकी मैं बात कर रहा था, तब वो स्टंडर्ड में था, पर अब वो कहां है, मैं नहीं जानता हूं। सर, बुगल को मैंने बाइक से जाते हुए देखा। ओके, हाल भी दे, जा सर। से जाते हैं आज यहां जो चीतेगा उसका तंजावू स्पोर्ट क्लब के खिलारियों के साथ मुकाबला होगा खेल शुरू हो चुका है आप जो देख रहे हैं वो लॉंग जंप है मानिक सर्डिस्टिंज चेक कर रहे हैं अब आप जो देख रहे हैं वो डिस्ट्रो है अब शॉर्ट पूट का गेम चल रहा है इनके हौक को देकर लगता है यह प्राइज दरूर जितेंगे 200 मिटर अडल फानल कॉन चेस्ट नमबर 442 सॉलमन लेन नमबर बन पूगलेंदी सुब्रमनियाम चेस्ट नमबर 501 लेन नमबर 2 तंजाबू सर अश्यवाइज पूगल कहा है बाइप पर आता ही होगा सर लेन नमबर 458 मादमन लेन नमबर 6 अपना प्रेस्ट परफॉमेंश सर आपसे एक रेक्वेस्ट थे सर दो मिनट के लिए रुग जाएंगे सर नो नो देवा कॉर्डों को तुमें इनफॉर्म करना चाहिए था मुझे टाइम से स्टार्ट करना ही होगा लेन नमबर 5 प्लीज सर नो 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 सर समाली सर आपका लेस नारे खिलाडी तयार हो जाएंगे लेस घुरू होने वाली है अब आपके साथ में शुरू हो चुगा है ऑप्टिकल रेस इसमें जो जीतेगा वो खिलाडी कोलकता में होने वाला नेशनल समी फाइनल तूर्मेंट में हिस्ता लेगा तो उमीद करते हैं जो सबसे बैदर खिलारी होगा वो चुना जाए जाए येस सर देख आपने पूगल 1388 येजिए जालक जा यार येजिए परफेक्ट टाइमीं अब हमारे मुख्य अधिथी आज के स्पोर्ट में जीते हुए खिलाडियों को प्राइज देकर सम्मानित करेंगे सभी खिलाडियों को बेरा दुमस्कार आज का ही 87th sports meet मैं ने खिलाडियों को प्रोटसान देने के लिए आयोजित किया गया जिसमें हमारे देश को बहुत अच्छे खिलाडियों का स्वागत करता हुए देवराज सम्मे बच्चों को बहुत ही बढ़िया ट्रेनिंग दिये त सारे विजेता है स्टेश पराएं 110 मीटर का हडल फर्स्ट प्रेस पुगलेंदी सुब्रमनिया तंजावू सेकंड क्लेस तालेमांत तृची थर्ड प्रेस शिजित कुमार शित्कोटे शोर्ट फ्रेस नमेर तंजावू लॉंग जूंप फर्स्ट प्रेस संजावू बिसकस्तृ फर्स्ट प्रेस तजियालन तंजावू 200 फर्स्ट प्रेस राकेश कोयमदूर सेकंड क्लेस गोहित रुत्रपूरी रुक यार सर से मिलके ही चाहेगे इतनी जल्दी क्या है दूजे लो टाइम हेलो विरू अल्रेडी मैं तीन चड़ा चुका हूं जरा भी नहीं चड़ी आज को सब डुप्लिकेट है मुझे लगता है तू होश में नहीं है पीने के बाद अपने बाप को ही भूल गया अब यह बाप को फोन था क्या आँ अरे इतना क्यों पिता है अरो उखना भाई हम बेटी ओमोग कर रही हो कुछ नाराज लग रही है कभी कोई वादा नहीं निभाते सुन ये पापा को खाने के लिए बोल सुनो मैं एस्पी साफ के साथ मीटिंग में गया था वहीं से खाना खाकर आ रहा हूं हाँ ठक गया क्या हुआ चेहरा भीगे हुए चने की तरफ भूला है नाराज हूं है अगर आप जल्दी आते तो हम लोग राउन पर जा सकते थे देखो अब कितने बज़े हैं क्या पापा मैंने प्रैक्टिकल क्लास बंकी ताकि भाईया की रेस देख सकूं और आप देखो अभी आयो अरे तुम लोग भी ना तुम तो जानते हो वही जीतेगा तो क्या हमें देखने का मन नहीं करता हमारे बेटे का इंडिया में जीतना बड़ी बात नहीं है एक दिन यह मिला कर 56 तुझे किसी की बोरी नजार ना लगे कि कोश का फोन आया क्या पापा नैश्टनल रिकॉर्ड बनाए तुमने टाइमिंग क्या थी थर्टेट थर्टीन पॉन एटीट जा बेटा खाना परोज दिया है मुझे लग रहा है आयाशी तेरे टाइमिंग को खराब कर रही है शराब तो फिर भी ठीक है स्पोर्ट्समेन को सिगरेट कभी नहीं पीनी चाहिए रात को ग्यारा बज़े आप कैसी अडवाइस दे रहे हैं बापका प्यार जाग उठा है चलो ठीक है लेकिन ये बात आप सुबे भी कह सकते थे खाते वक्त ही क्यों कि अच्छार कि रहे हैं ये कि अच्छार करनेक्शन कर दूंगे फिर कौई कवल नहीं कर पार है कि रहां नंबर है पुन रहे पून रहे रहा है नंबर है? नंबर तो सही है. व्रॉंग नंबर किया रहा है? रुट जा. आरे कौन है यार इस वर्ट. पढ़ने का सिर्फ नौटक है. इडली रखी थी, खाली ना? हाँ, खाली मा. नहीं, इमली की चटनी बनाए थी, तुने बतायनी कैसी थी. बहुत अच्छी थी मा, फिर कब बनाओगी? अच्छा मा, मैं जा रहा हूँ. संभल की जाओ. ओके मा, बाई. ए, खल रात मैंने उसकी अच्छी क्लास लिये. अब वो दुबारा तुझे फोन नहीं करेगा. अहां यार, देख उसने कितने SMS किया है. और कल तो पूरी रात उसने फोन करके सताया है. क्या? मैंने उसकी इतनी बहिज़ती की. फिर भी उसने तुझे SMS किया. तुन्हें नंबर तो सही दिया था ना? डबल नाइन शिक्स टू एट डबल जीरो सेवन थी. नहीं यार, गलत है. मैंने टू जीरो कहा था, तुन्हें डबल जीरो कर दिया. ओ नो, रांग नबर लग या. उस बिचारे को कितना सुना दिया. पर तुने उसे कहा क्या? अरे पाप, यह खतरनाक है. अगर इस मैडम की बाद थोड़ी देर और सुनी, तो कान से खोन निकलने लगेगा? उसे छोड़ना मत यार. तु रुक दो, उसे फोन करता हूँ. अरे उस नमर से मुझे कॉल आ रहा है, अब बता मैं क्या करूँ? अरे इसने तो फोन स्विच आफ कर दिया या. यह बात है, तो एक अब चाय बोल, मैं सोचता हूँ. फोन स्विच आफ कर दिया, तो अब क्या क्या है? चाय! उससे नहीं, उससे कहने के लिए बोला था मैंने. अचा तो पहले यह बता, कॉले जाते समय तो हमेशे खाली पोकेट क्यों आता है? कंजूस कहीं का. चाचा एक सिगरेट देना? नहीं है. दुकान में नहीं आसे, मेरे लिए नहीं है. कितना उधारी खाएगा? तुम्हें पता है? तेरा सु रुपए हो गए. वो कब देगा? अरे इससे पैसे की बात की, तो यह सिर जुका के चला जा रहा है? अरे मुबारको भाई! जानता था तुम जीतोगे. लेकिन नेशनल टाइमिंग हासिल करोगे यह नहीं पता था. अरे थैंक्स यार. वाई, इस खुशी में हम सब को तुम्हें कैंटीन में ट्रीट देना होगा. फोन अभी भी स्विच आफ करके रखाया उसने. है पुगल, कैसे हो? मैं ठीक. तो पूरे एक समोसे को मुह में रखके कैसे निगलती है यही सोच रहा था. पागल. तू पागल. देन बर समोसा पेपसी खाती रहती है और आकर हमारे हीरो पर डकार मारती रहती है. तुझे क्यों तकलीफ हो रहे यह तेरी बहने है क्या? अरे वो क्या है ना भाई यह लड़कियों के भूम भूम के थक्या लेकिन आज तो कोई पटी ने इसलिए चिड़ी चिड़ा सा हो गया. अब क्या करूँ देख उस नंबर से फिर से कॉल आ रहा है दिखाँ तर लग रहा है मुझे फोन उठाकर उसे सौरी क्यों ने कह देती है हलो सौरी सर क्या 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 कहा वो क्या है ना मेरी एक लोस फ्रेंड को पता नहीं कौन डे नाइट फोन करके डिंड दूल्ट करता है तुमने बड़ी अच्छी बाते की नहीं उसके लिए सारी बाते थी मेरी फ्रेंड में जो नंबर दिया था उसमें पदल गया यूअ.. माफ कर दो Nah Sir.. माफ कर दूँ तुम्हे.. अलो अन्जाने में की गई गल्ती को माफ किया जासकता है जृत पहली बार फोन किया था तो मैंने कहा था कि रांग नंबर है फिर उन्दी फॉन कर के तुमने मुझे क्या क्या सुना है अब मैं उसका जवाब दूँ किया रुको रुको मैं अभी जा रहा हूं कहां सर पुलिस स्टेशन और कहां सर ऐसा कुछ मत करो सर मेरी पढ़ाई खराब हो जाएगी आपको जो सजा देना है दो ओ यह बात है ठीक है मैं तुमसे बात में बात करूंगा पहले तुम मेरा सौ र सौरपे का रीचार्ज देना वोड़ा फोन और वाई लंडन का क्लाइमेट कशा है इस वक्ते बालेंस बहुत है आगे बोल यहां का मौसम भी ठीकठा की है इसके पास इतना बैलेंस आगया कि यहां का छोड़ लंडन का मुस्दम बता कर रहा है इसको क्या फर्क पड़ता है भाई रिचार्ज दो बिचारी लड़की कर रही है हाँ मैंने देखा हूं मुझे तीन सु रुपए है तो देना रूख देती हूं यह ले थैंक्यू तुझे शरम वरूम आती है या नहीं तुने गलत नंबर डाल गया तो उसमें मैं क्या करूं तुझे ही सबकाभा करना था ना आया मजा और इसले भी हुव ड़ जा है तो तुम्हारे पास बाइख भी विए अच्छा तुम्हारे पॉर्लै-पापक्त करते हैं वो स्टेरेड बैंक में मैनेजर है मैनेजर है कहां पे चिन्ने ही में ओ चन्ने की रहने बारी हो बुढ..ठीक नंग नाम क्या है गायत्रि गायत्री, नाइस निम, मेरी एक शर्त है, तुम से बात करने का मन करेगा, तो कॉल करूँगा, पहले रिंग में ही फोन उडाना, अगर फोन नहीं उटाया ना, तो मेरे गर से पुली स्टेशन दस मिनिट की दूरी पर है, समझ गई ना, एक और बात, वोडा फोन में एक नया आपन करता हूं, बाई, टॉर्चर, हाँ, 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 क्या है, बोल, रॉर नंबर वाले का पता लग गया है, वो हमारे पूराने पडोसी का बेटा है, मैंने उसे देखा है, बहुत क्यूट है, वैसे वो लड़कियों को सताता नहीं है, यह लगी, टॉर्चर म क्या हुआ, बेटा, क्या हुआ, कुछ बोलती भी नहीं है, हलो, हे, रिंग पूरी होने से पहले ही फोन उड़ा लिया, वेरी गड, क्या है सर, हरे कुछ नहीं, सोचा बात कर लो तुम से, वो क्या है ना, मेरे पास काफी बैलेंस है, तो तुम पर खर्च कर लाँ हूं, ना फोन आता है तुझे, ए, छट पे कपड़े सुख गए होंगे, जाके ले क्या, मुझे घर में जरा काम है, हम लोग बात में बात करें सर, यह बात है, ठीक है, ठीक है, पांच मिनिट के बाद फोन करना, भाईया का जिन्स वहीं छोड़ देना, कि खीक है जिस तुष करें प्रवilles को ना कि प्रश वारा की है, यह लुगे वार्वी नव।, गाम होंगे है, भाईया क्या मैं जए़ laugh, झाम है जिसुझे है, भाईया अंधितां, हो यह पूस्त Shire, बुचे है, आता है, लो ए है कि अग्यी अग्याना लड़ भाले या फटो प्रॉग प्रॉटा राजबा को प्रॉटार बना दो कर दो घराजीज परॉड़ को एड़दा जार बना झाल राजबा के जार जाजे से अर उहां जारा झाला गए एड़ो हैं। सारे नोट्स आई हैं अब अनके बंदेवाई छेकर है अब इसकी नमी गई नहीं है और सुखा हो चीक है भाई कि जरा भी शक नहीं होना चाहिए आज कल रेड़ बहुत चल रही है इसलिए काम अगले अपते होगा कि तेरे उम्रह की लड़कों की शादी हो गए और वह बाप भी बन गए छोड़ो न भावी ए जी यह लूर में कांसेलर की एक सौतेली बेटी है आप कहे तो उससे बात करूं मैं उससे नहीं करना है जरा वेट करो आप अन खुदी लड़की ढूंड़ेगा कब पूरी सफ़े दियाने के बाद है कि अलो मैं बोल नहीं किट्टू आ बोल किट्टू तैयार है क्या आ तैयार है 25 चाहिए आहां तो मिल जाएगा सुन मुझे एक दिन का टाइम चाहिए कोयम टूर के किट्टू के लिए 25 लाग रैडी करना है सब को चिताना मेरा मकसद है कितने का सर सौ रोपे का कर देना मेरे नंबर पे नहीं मेरे फ्रेंड के नंबर पे सर आप रीचाज करवाते हो ठीक है फ्रेंड का रीचाज मैं नहीं करूंगी क्या कहा तुम नहीं करोगी तुम फोन रखो दस मिनिट में तुम्हारे घर पर पूलिस भेजता हूं बेनु गोपाल नंबर सेवन एसबी आई कॉलोनी अरूंबकम चैन नहीं एड्रेस ही है सौरी सिर सौरी सर आपके फ्रेंड का नंबर क्या है तो लो एक काम करता हूं उसका नंबर मैसेज करता हूं साथ में सो रुपे का मेरा भी कर दिना हाँ भाई वो बहुत शरीफ लड़की है तोर्चर मत कर उसे ऐसी बात है हाँ ठीक है सोचूंगा क्या हुआ बिना सिगनल के सिम कार्ट की तरह बैठा हुआ है ऐसा कुछ नहीं है यार एक दिन नहीं दो दिन नहीं चार दिनों से एक लड़की को सिंसर्ली लव कर रहा है और उस लड़की न अभी तेक इसको देखा भी नहीं हां हो सकता है कि वो मुझे पसंद करती है चार दिनों से वो भी सिंसियर होकर तो किसी भी तरह उस लड़की का नंबर निकाल के देना हां जब यह उसका नंबर निकाल के देगा तभी तेरी गाड़ी ट्रेक पर आएग पास का रूट इसक्यूज मी यह जड़ा बताएंगे प्लीज पास ही का है न भाइज तो आप यहां से सीधे हैं ले तो यह बता है अहां बताई यहां से स्टेट जाने के बाद में आप लेफ्ट मुर जाएएगा एक कट आएगा वो भी इमीचेट लिए वही पास में एक कोटा सा मंदिर है वहां से फिर आप देखिए एड्रेस में थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूँ आपको यह तराज नहों तो आपके साथ चल के जगह दिखा दूँ ठीक है बैट जाओ मैं बस अभी आए हां को मुझे कॉल करना मत बूला है इससे पट गए यह तो मुझसे भी पट जाएगी पहले अपने आपको शीशे में देख एड्रेस बताना में 24 गंटे बाई दुनिया गुमने में 24 गंटे लगते हैं कम से कम उनके उम्रे का तो लिहाज कर जोड़ यार कितना बागी ता बोलो था एरा सो असी रुपए हो गए आज तक का पूरा इसाइब क्लियर आरा जो बज्जा उसे लोटाने की जरूवत नही सब में सीरियल नंबर तो एक ही है फॉरन का पैसा है ऐसा ही होता है पता चला है कि नकली नोट के जहांसे में कई बेवकूफ फसे हैं उन नोट्स का सीरियल नंबर एक जैसा होता है भाई परपल चूड़ीदार वाली क्या बोलता है मुझे जचेगी ना तुम्हारे शकल के इसाब से लड़की तुमसे पटेगी याने यह मत देखो जो मिलेगी उस पर ट्राय मारो हां भाई उसका नंबर चाहिए या नहीं चाहिए ना यह बेचैनी उसी के लिए तो है मेर लुटेंड वाच क्या कह रहा था वो तुझसे ख्रीया के बारे में मुझसे पोच रहता है श्रीगार नकर जाने की बश काहां में लेगी वो देखो ना सामने से जा रही है कि अजिस्टिर पोन काम कर रहा है कि नहीं चेक करना है? तुम्हारा नमबर बता नाइन डब एट फो यह आ रो थी वन नाइन टूनाइन टूनाइन थी रिंग तो बज रही है ऐसा क्या कोई बत नहीं मेरा फोन लगता है खराब हो गया एनिवे थेंक्स इस वक्त में बाहर जाकर आपका टॉप आप नहीं करवा सकती सुबह करवा दूंतों चलेगा हलो हलो सर अब मुझे सर करके मत बुलाना कुछ और कहके बुलाओ तुम्हारी लिए गुड नियूस है तुम्हारी सारी बाते मैंने डिलिट कर दी है बहुत गौर से सुचा मैंने तो मेरे दिल से एक अजीब सी आवाज निकली तुम्हारी ने बहुत टॉर्चर किया है अब आगे से परिशान नहीं करूंगा बताने क्यों मुझे ये सवच्छा नहीं लग रहा है उसे देखो इतनी रात को किसी लड़की के साथ बात कर रहा है ए पूगल लड़की पटा और मेरी मा इतना अच्छा खाना बनाती है ना क्या बताओं क्या है एक मिनट वेट करो लाइट चली गई है एक यानल जलाती हूं यह चिपक क्यों नहीं रही है एलो उसका निचला हिस्सा भी ज़रा करो फिर वह चिपक जाएगी ट्राइग करो ओके थांक्स जो हमें अच्छे लगते हैं जो हमारे अपने होते हैं उन्हें थांक्स या सोरी या प्लीज नहीं कहा जाता चलो ओके अब मैं तो मैं कभी टिस्टब नहीं करूंगा गुड़नाइट गायतरी बॉए यार पहले भी तो कितनी लड़कियां आके जा चुकी हैं लेकिन इस लड़की को मैं भुला क्यों नहीं पा रहा हूं याद आती हो तुझे लगता है अपना हीरो तो गया टॉप अप करवा करवा के टॉप का लवर बन गया है देखो कैसे भाग रही है फोन उटके कहीं चला जाएगा क्या दो दिन से देख रही हूं पागल जिससी हरकते कर रही है अरे भाई जब वो बोलती है न तो लगता है फूलों की बारिश हो रही है जो दिखता है वो होता नहीं है क्या बोला वो क्या नहीं प्यारे लड़की के आवा सुरीली हो सकती है पर इसका मतलब यह नहीं कि वो लड़की खुबसरत भी हो पूगल मैं पृती हूं यार क्या हो क्या गये तुझे कुछ नहीं मैं बाद मीं कॉल कर दी हूँ पहले मैं बिना जिजा कि उसे बात करता था, लेकिन अब जब मैं उसे बात करना चाहता हूं, तो मुझे कम से कम सौ बार सोचना पड़ रहा है यार, अरे सोच क्या रहा है भाई, फोन पर आवाज अच्छी है न, तो दिखने में भी अच्छी होगी वो, अच्छा बुरा गायदरी टॉप अप किया गया इतने दिनों से एक बार भी कॉल नहीं किया तो मुझे लगा तुम्हारे फोन में बैलेंस नहीं होगा इससे लिए तेरे दोस्त ने डिग्री लेकर दो साल के अंदर अच्छा खासा कमा लिया अपनी मेहनत से शादी करके सेटल भी हो गया लेकिन तू किस तरफ जा रहा है कभी सोचा इस बारे में एक महेने में तुझे इंटरव्यू के लिए जाना एप्लिकेशन के लिए पैसे चाहिए थे तू मुझसे मांग लेता शर्माता किस लिए और तुझे किस लिए 300 रुपे चाहिए थे मुझे अपनी फ्रेंड को देना है पापा बच्छी मांग रही है तो दे दूना बेटा नाश्टा तयार है बिना खाए कहीं मत जाना हाँ ठीक है माँ येलो चेंज करा के लिए आओ कांदा दो किलो बटाटा दो किलो शकर एक किलो अरे सुनिये मुझे घचाटा दीजिए नशुट्टा नहीं है भाई अब यह भी मैं सब भर के आया हमागा दाल तीन किलो हाँ और कुछ को यह इतार है तुमारे पास है क्या हाँ हाँ है ना ठीक यह लो अरे जल्दी दोना देर हो रही है हाँ ये लीजे कि यह क्या लेगा तु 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 झे axle रुपय का छुटा लाने को खा वो भी ठीक से नहें कर पाये तु इसमें चार नोट जाली है समझ में एंए तु जाली नोट और पैचाने का भी कैसे मेहनत करके पसीना बहाता तो समझ में आता कि असली और नकली नोट में फर्क क्या है कहां से लेकर आया बाजर से ले जा बदल कर लिया यह यह लड़का भी ना पता नहीं कब समझदार बनेगा हां और क्या दूब भाई सब वह आट वाला कहा गया दे जाने वाला है ज़रा पानी देना बाई में बश्टा उसका कोंच गया हूँ हाँ ऐसा उसको देना और बदले में वह तुझे और रिजनल देगा वो लेकर सिधा यहां आजा सुन जरा होश्यारी से कीगा बाई को इमतूर पुलिस टेशन हाँ पुलिस आप कौन मैं कौन बोल रहा हूँ छोड़ी साब जी आपके स्टेशन के बस डेपो के पास एक हरे रंग की बस खड़ी है तुम्हें कैसे पता उसमें नकली नोट है एविदेंस है सर वह सब ठीक है पहले यह बताओ कि कौन हो और कहा मैं यहीं बर्स्टॉप पर हूँ सर किया क्या है मैंने पुलिस टेशन चल बता दें क्या किये तुन्हें हाँ ठीक है बाई आप जल्दी आईए सर आपको पता है मैं किसका आदम है फिर भी आपने मुझे पकड़ लिया तो और क्या करता तेरे पास ही गड़े किसी इंसान ने हमें इंफॉर्म किया कि तु नकली नोट लेके जा रहा है उसने बोला उसके पास एविदेंस भी है वो इंतजार कर रहा था कि मैं तुझे उ है गंटी बजाने जैसा तेरी किसी ने बजा डाली एक छोटा सा काम भी तुसे ठंग से नहीं होता हुआ है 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 तुझा को एम टूट जा मैं कर दो को फोन कर देता हूं है भाई मुझे करनोन कॉल आया था उसने अपना ना भी नहीं बताया कल को कहीं कोई प्रॉबलम हो ग इस माल को एक दो दिन यही रहने दो कोई प्रॉबलम होई तो माल में खुद पहुचातूंगा जब मेरे यहां से बेफिक्र होकर हटी बटोर कर लाता तब ऐसा नहीं लगता खैर कोई बात नहीं रख ले पर यह फोन किस ने किया है इस लड़के का पता लगा गोगा किट्टो को फोन कर किट्टो मालिक ने काया कि चार दिन लगेगा एड़जेस्ट कर लो जितना जल्दी हो सके भीजवा दीजेगा ठीक है पैसे बदलने में तुझे पूरा दिन लग गया शुट्टा देने वाले को ढून रहा था इसलिए देर हो गई अरे कौन था वो उसने चार सो बदले की नई उसको पुलिस में पकड़वा दिया पुलिस में पकड़वा दिया मतलब मेरे 400 रूपे डूब गए क्या पापा हर बार पैसा पैसा करते हैं मैंने इसलिए किया क्योंकि अइसा किसी दूसरे के साथ ना हो समझें हाँ ठीक है ल क्या होगे किट्टू तुम्हारी खबर किसी ने पुलीस को दे दी है तुम्हें किसने का है मेरे आदमी ने वहां के को फोन करके पता लगाया पार्टी क्या बोल रहा है एक हफ़ते के अंदर उसे सारा माल चाहिए वर्दा डील कैंसर पार्टी जाएगे किट्टू पता मांग रहा था इतनी बाहर कहा कि मैं ले जाता हूं आपने मना कर दिया है एए गाली वापस गुमाँ कि भाई हर हाल में यह माल आज पहुचा देते हैं कि रहा है झाल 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 बाई लड़की दिखने में तो बहुत सुन्दर है और अपनी एरिया की भी है आज शगुंदेने के बाद सवदा पूरा क्यों नहीं कर लेते हैं आज अच्छा देन है क्या हाँ बैए वेटी हाँ बैए को लड़की कहा है रहती है पता है आप संपत सर है ना मुझे संपत सर नहीं सिर्फ संपत बोलो लेकिन आप मेरे घर पर मिलने आया हूँ इस शहर में जितनी मेरी इसत है उतनी इसकी भी है बैठ ये तीस साल से मेरे साथ है और बहुत ही इमानदार है कल तक कह रहा था मुझे शादी नहीं करनी शादी नहीं करनी कौन है यह लोग पता नहीं बेटा चलती हूँ अब पता चला तू राजी क्यों हुआ भाई बावी तो एक नूमबर डूड़ी है गाड़ी में कौन आया है पता नहीं कौन है पापा से बात कर रहे है ठीक है तुझा बाई तुम्हारी बच्ची को कोई तकलीफ नहीं होगी इसके साथ चार-पाज गाड़िया तो हमेशा रहेंगी बास इसे दमात बना लो यह मेरा बेटा है दिनेश एमकॉम पढ़ा है नौकरी ढूड़ रहा है नहीं होते वे तुम्हें काम ढूड़ने के जरूरत नहीं बता कौन से आफिस में नौकरी चाहिए मिल जाएगी कौन सा नकली नोट बनाने का जो बेटा रुग जा बोल रहे है तुझा पापा कल नक नकली नोट का धंदा करते हो निकल जाओ यहां से निकल जाओ अगर दूसरी बार यहां शकल दिखाने आया ना तो क्राइम ब्रांच के हवाले कर दूदा तुम्हें कैसे पसाना है मैं अच्छी तरह से जानता हूं किसी को नहीं छोड़ूँगा कुछ भी करें तुझे इस यह सब तेरी वजह से हुआ है बेवकूफ दो पांसो के लालच में एतनी बड़ी प्राब्लम खड़ी करती सब तेरी वजह से गोगा तुझे सिर्फ लड़की चाहिए ना या फिर उसका भाय भी चाहिए हम जैसो को घर परिवार कभी रास नहीं आता है भाई अपन कुवारा ही सही है चोड़ो ना भाई उस लड़की का मेटर को यहीं खत्म करो लेकिन उसके भाई को टपकाई भीना चैन नहीं वरना वो बार बार उंगली करता रहेगा आज ही खतम कर दें क्या बोलते हो सिचुएशन सही नहीं है अभी दस दिन का वेट कर उसके बार दस दिन किसलिए स्टेडियम मेंने देखा है सारी तैयारी हो चुका अब कोलकटा स्टेडियम में कोई पार्टी मीटिंग होने वाल है वो गोल्ड ला पाएगा शूर लाएगा सर कितना किलोमेटर है यार तीन सो होगा मीट कोलकाता में नहीं होगी चन्ने में हो रही है जगे बदल गई है हम लोग यहां से पांस दिन पहले निकलेंगे और प्रैक्टिस वहीं करेंगे जोगें हां वो इतनी देर से किसे बा से बाते करता है और इस कमीने को तो ऐसे में रिचार्ज फ्री है तुम्हारा फेस्बूक आईडी क्या है मैं फेस्बूक पे नहीं हूं मैंने चेक किया तुमने वाट्साप पे पना फोटो नहीं रखा है फोटो यह समझ लो मैं चन्ने का रहने वाला हूं कभी भी मिल सकता फिर विए अगर फोटो चाहिए तो फोन रखां मैं भेज़ता हूं अब भी तुम्हें मज़ा चाखा दियूं जोड़ी करेगा मेरे इलाख्य में जोड़ी करेगा तुम्हें पैसा चाहिए तो तुम्हें दू दिन पहले बताना चाहिए ना सर तुम अभी कह रहे हो सर आपको किस बात की कमी है आप तो पहले से ही बड़े घर से आथ और पैर चलाने के साथ साथ घर भी चलाना बढ़ता है ये लो तुम्हेरा बेटा कहा जा रहा है चन्ने जा रहा है नेशनल मीट के लिए उसमें जीता तो एशिया मीट में जाएगा डिग्री मिल गई है तुम रिटायर होने वाले हो उसके लिए अच्छा सा जॉब ढूनने के बजाए तुम उसे बेकार का स्पोर्ट्स खेलने के लिए भेज रहे हो उसे क्या प्रॉब्लम है ये जानते हुए भी तुम इतना बड़ा कदम उठा रहे हो सर पहले मैं भी उसके लिए आपी की तरह सोच रहा था उसका कहना है कि बिना स्पोर्ट्स के लाइफ नहीं बन सकती बाद में उसकी बात मुझे सही लेगी सर इसलिए मैं उसे सपोर्ट करता हूँ सर टाइम हो गया उसकी कहीं ट्रेन न छुट जाए यार अब तक सर नहीं आया है सर आटो में आ रहा है न अर्लीट होगा अब तक पहुंचे रहे ट्रेन का टाइम भी हो गया अरे देख तरे डैडी आये अरे पापा आप यहां क्यों आए यह रख ले अरे रखना बेटा इतने पैसो का मैं क्या करूंगे जरूरत पड़ेगी जिन्दीगी के पचीस साल मैंने एस पी और इंस्पेक्टर को सल्यूट मार के गुजार दिये तो अगर नैशनल मीट में गोड ले आया तो तुझे कोई अच्छी नोकरी मैं जाएगी अरे क्या पापप मैं जीत कराऊंगा आप फिक्र मत कीजिए मुझे पता है मेरा बीटा जरूर जीतेगा मेरी रिटायर्मेंट भी बहुत नस्दीग है इसी लिए घपरा रहा हूं अपना ध्यान रखना बीटा थैंक्यू भाई नमस्ते सर मेरे बेटे का ज़रा खास खाल रखेगा सर आप बिलकुल बेफिकर रही है मैं हूँ न साथ में डून्ट वरी ठीक है ठीक है चलो चलो अब लोग जीत कराना अल दो बेस्ट जी अंकल धेक्यू चलता हूं पापा जा फून करता हूं जाए पापा बें सही टाइम पर पहुंचके हाई सर हाई कैसे हो बढ़ी आँ सर कैसे मास त्यार चलिए सर्म आपको होटल दिखा देता है चलो चलते है कोई बाहर नहीं जाएगा सब लोग यह रहेगा कल सुभे ग्राउंड पर मिलते हैं अरे अरे मुझे इतनी जोर से लेगी तो ट्रेन में कर लिया होता चल बाए पुगन कल मि बाइक की चाबी देना मुझे यह लेना बाइक का क्लाइस थोड़ा सा जाव है तो संबाल की चलाना तुछ से मैं सीधा ग्राउंड पर ही मिलता हूं चल मिलते हैं गूगल तुम्हारे यह का पानी इतना गंदा आता है क्या लगता है आज क्यों तुम लोग अच्छा यह ब बताओ हम कब मिलने वाले हैं आज मिलना है क्या प्रब्लम है कल से प्रैक्टिश शिरू होने वाली है अरे ठक गए होगे थोड़ते राराम कर लो वो सब कुछ मैं संभाल लूँगा बताओ कहा ना है अधस वचे हम एमजी रोड के मंदिर पर मिलें एमजी रोड के मंदिर ठीक है पांचाओंगा मुझे सूरतनगर ड्रॉप कर देना फिर वहां से मैं बस में चला जाओंगा इस इंटर्वी में तुम्हें नौकरी मिल जाए ऐसी दूआ करो तुम वेकार में पापा से डांट खाते रहते हों अरे सुनना मैं फ्रेंड से मिल के आता है सर को किसे तरह संभाल लेना हूं ओके ओके आओ चले कि अब कि अब करते है कि अब करते है कि अब वियुदा लाहिए कि और राथ बाव प्रेंट कर्या एफ अब कि अब यह वाई दिनेश मेरे सामने बश्टॉप पे खड़ा है अकेला ही है हाँ भाई उठा लो गया उठा ले आप उन भाई से बात करता है जैसा आप कहें भाई अरे चाय दोन भाई हाँ वोकट का चाय पीने यह आते हो भाई हाँ एमजी रोड का मंदिर कहां पड़ेगा बस यहां से राइट लेलो और फिर सीधा थैंक्स हाँ हाँ सॉरी हाँ मुस्से गल्ती होगी तेखो भाई के बास खाला है अर्माल आपके पास करें वाई वाई एमर्जंद्सी बेट जो यहां ज़िए बेट जो दो अब अब नहीं को बाइब मेरी बहन के तवियत खराब है उसे भॉस्पिटल ले जाना है चल्दी-चली रहें है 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 कि अब अब है है कि अच्छा रोग है तु काहां रहता है तंजा और में यहां क्या कर रहा है फ्रेंड से मिलने आया हूं हां फ्रेंड से मिलने आया हूं भाई तिरह नाम क्या है पुगल अब इसका क्या करना भाई उसका हाथ पर काट कर लाओ अब बाहा हूं लगिए कार काट कर दो सकता वाल कर अप्रेंड से चथ से क।ोन से भाल sam झाल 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 है आट हुर्षे हैं आट है इस तॐ है इस अधियर पिर आया इप कि अया यह यह मैंने तो इपको सावरी कहें दीया था ना फिर यह सब किसलिए है कि पिर जह दो ठो जहाँ कि और जहाँ में पिर हाँ और दू जहाँ लूट जहाँ कि अव तर दूच कि भी नहाँ कि लूव है फिक्सर, एक्सर उनिक, बहै गुलिया! hurry up, एक है डं़या! ए ए ए और आए झाए जोजुई आज आई आए जगे एज जगाओ इस वाल दे लोर ह Albert भोर क्यादव जगत जब थे लोग लोर अख राइब जगक है वोर हो क्रोर क्या हो जगी है हेलो पुगल तुम कहा हो यहां कुछ गुंडों ने दंगा फसाद कर दिया है मैं तो एम जी रोड पे हूँ तुम कहा हूग एत्री कर दो दो । कर दो दो बान कर दो कि वाल पत्री रोड़ां कर दिया है हुआ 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 मैंने कहा था ना कुछ दिन वेट कर, मेरे तनी जल्दी कि इस बात के दी, तोड़वा लियाना अपना हाथ, चार दिनों में सही हो जाएगा भाई, पहले तो उसने मेरे आदनी को पकरवाया, और अब उसके इतनी हिम्मत कि वो तुम पर हाथ उठाए, उसका सर तो उसे देन उड़ा देना चाहिए था, भाई, हमें यहाँ पहुचाने वाला दिनेश नहीं था, तो फिर किसने मारा, अब उनने उसे पहले कभी नहीं देखा है नाम है पुगल, तंजावूर का रहने वाला है, उसके हमसे क्या दुश्मनी है, दिनेश को बाइक पे बिठा कर उसको बचाया था, बस इतना ही जानता हो भाई, कुछ समझनी आ रहा है, यह सब क्या हो रहा है, वो दुबारा नजर आए तो उसके आथरी निकाल के कले में पहना देना, आपके खिलाब अटेम्ट्व मॉन्टर का केस फाइल हुआ है, किसने फाइल किया है, मेरे वापस आना चेक तुम में से कोई कुछ नहीं करेगा, सच, वो लोग नकली नोट, जाली नोट छापते हैं, सर सिधारक हिलमत, लेकिन बच्चों की स्कूल फी भने की आउकात नहीं है, और खुद को राजा समझता है, सर, नथिंग सर, चैनने इसे सारे स्टेट में नकली नोटों की सप्लाई होती है, वो ये सब कैसे भेजता है, और वो इन नोटों को कहां छापता है, इसका हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है, अभी-अभी एक जवान लड़के ने उस भंगार वाले संपत के खिलाफ कंप्लेंट की है, क्या फाइदा सर, हाली में उसने सारे सबुत मिटा दिया है, और अपना धंदा बदल दिया है सर, और उसने स्टेट्मेंट दिया है, कि उसका और उसके परिवार का इस धंदे से कोई लेना देना नहीं, और सारी पबलिक भी उसके नाम से डरती है, हाली में एक लड़के ने उसके सारे आदमियों को 24 अकेले ही इतनी भुरी तरह मारा कि सब हॉस्पिटल पहुच गए हिम्मत तो है उस बच्चे में वो कौन है और क्या करता है जरह पता लगाओ यस सर् मेराज सुना एक कोईमबटूर में तुमने फेक नोट पकड़े थे जी सर फेक नोट समझकर ही पकड़ा था जब जाच किया तो पता चला ऐसा कुछ भी नहीं है किसी ने रॉंग इंफिर्मेशन दी थी ठीक है सर गाड़ी का है घर पर है गायत्री है हलो तुम ऐसे क्यों भी हेव कर रही हो यह देख आवाई बस अब के चल बाए ट्रीट याद है ना मैं तुसे कले लूँगी चल बाए मुझसे सिर्फ फोन पर बात करोगी फेस टू फेस बात नहीं करोगी देखो उसमें मेरी कोई गलती नहीं थी साइकल का टायर उसके पैंड पर लगया मैंने उतर के साफ कि और सौरी भी कहा किसी को मारना गलत बात है लेकिन मार खाके लेना भी गलत है मैं क्या हूं यह उसे दिखा दिया कैसी लड़की है यार छोटी सी बात पे मुझ भूलाए है वी डेखिया के लिए यह वाज़ आज़ आज़ आज़ाओ आज़ा जल्दी आज़ आज़ा वले टिकेट बोली ए तकेट बोले है है लो और खालाओ यह है वागे बड़ाओ कियो दुक्ष्ट एफालाओ कियो गाँ कि तुम कुन्डे हो कि अगला इस्टाव पारा है उतरने के लिए तयार हो जाएए चलिए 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 जल्दी कीजिए कि अगम कुछ सभी लोग अपना पोगःसी को संभालने के लिए ठीक है इस्किज में हम इसे जारा संभालोगी कि अगर थे ईज़ाय घूदे। अगला स्टॉप डाइमंड सिगनल है पेन हेलो ये क्या कर दिया मेरे मोबाल में जितना टॉप अप किया था वो सब वो सुनना चाहती हो गया तुम्हें चाहिए तो बोलो में लोटा दूँगा फोड़ा समझो अब पेन कैसे लोटाऊंगी कल तुम्हें नया खरीद के दे दूंगी चलो ठीक है गायदरी संभाला प्रैंडिट पेन है कल मेरा बट्चे है में वारूंबकम बस्टों पेट करूंगी हां समझ गया तांबर में उत्रे हो किस उटल में हाँ रूम नमबर हाँ पांच हाँ ठीक है एक मिनिट में एड्रस लिख लेता हूं बॉस यह पैन है क्या पैन पैन तो नहीं है सर बॉस एड्रस लिख के वापस दे दूंगा बॉस पैन प्लीज तुम्हेरा नाम क्या है प्रिंस नाम प्रिंस है और पास में पेन नहीं चल्ट अरे प्रिंस है पेन का क्या लेना दे रहां टिंदूल कर होता तो क्रिकेटर बन जाता तो अरे रुक्ति अलो नहीं नहीं लिखने की ज़रूरत नहीं है मैं सीधा वहां ही पहुझता हूं हाँ ठीक है क्या कर रहे हो फ्लेक्सिबिलिटी बिल्कुल नहीं है कि अएक कि अए कि कि अए चलो ग्राउंड से बाहर निकलो यहां पर पिक्निक मनाने अंग कि यहां आते ही लड़की के चक्कर में मारा-मारी कर बेठा अशर इसमें मेरी कोई तुने उसे खातम किया सुन पता है ना तुझे क्या भीमारी है अगर तुझे कुछ हो गया तो तेरे बाप से क्या कहूंगा है गो चला जायां से और मेरे सामने मत आना सर सर से बला ना चा और तुम लोग क्या कर रहे हो है इसको इधर लाओ क्चल लोग कारे बल्लोग कर दुझे विलके ज।ट से थान झां़ को całको बलं है अयासथ कर हां? लाओ उस न साथ कर्फों लुमkannt कि ऑ्चल yapt है दुम व वाद लुम अ है ब करो καत थाख Oleya बुम लुमत करन दुम हो दो कर सकुम Shane अरे यार सर ने कुछ कहा क्या अरे छोड़ना यार सर को तु जानता है सुबह तक ठीक हो जाएंगे कूल जाओना कल ग्राउंड पर आ जाना तु सब ठीक हो जाएगा भाई भाई कलना मुझे बहुत ज़रूरी काम है सर से कहना मुझे बुखारे किसी तरह संभल लेना उससे कोई भी काम दो कभी ठीक से नहीं करता उपर से रूल सिखाता है अंकल म्यूजिक वाला केंडल नहीं है क्या सब पीस अरे इसे जो चाहिए उसे देदो पता नहीं यह गायतरी किस रास्ते से आने वाली है एलो बॉस पहचाना मुझे तुमने लिफ्ट दिया था पहचाना हाँ पहचाना तुम्हेरा नाम किया है पपुगल मेरे नाम दिनेश है अस दिन जल्दबाजी में थैंक्स बोलना भूल गया था थैंक्यू यार अहां ठीक है मेरा कर पास मैं तुम चलोना अरे मैं अपने से मिलने के लिए यहां पर बेट कर रहा हूं समझा करो ना हमारे घर पर छोटा सा फंक्शन है चलो थोड़ी देर आके चले जाना कि देख कर यह मुझे घर पर फंक्शन के लिए बुला रहा है अब ता इसकी नजर मेरे गिफ्ट पर है बस तुमने मेरी हेल्प की थी चलो ना अगर यह केंडल नहीं लाता तो मेरी छूटी बेहन मुझे जान से मार देती गैतरी यह मेरा फ्रेंट पूगल हाए यह पताओ उस दिन तुमने क्या कहा था सर सर जल्दी चलिए मेरी बहन की तबियत कराब है उसे होस्पिटल ले जाना है तुमारे शहर में जूट बोलकर काम निकलते हैं ना क्या हुआ था क्या बात है एक दम सही जगह पे आ गया अपनी मा को किलाओ तैंक्यू अपनी मा को किलाओ आप थैंक्स बेटा बाया मैनी मैनी है प्रेटन्स आप देड़ दे धैंक्स अंटी थांक्स, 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 बेटा सब को दो, इतर आजा बेटा, आराम से, सब को मिलेगा, एक मिनुट रुख ना, हैपी बार्टे, थांक्स अलोट, ओके, यह तुम भी लो, क्या रे पूगल, गिफ्ट इसको क्यों दे दिया, केक खाऊं और गिफ्ट ना दो तो बुरा ल तो तुछ से लड़ पड़ती हूँ, पापा मेरी कॉलेज का टाइम हो रहा है, मैं जाती हूँ, ठीके बटा, चाओ, मुझो टीवी तुम ले रहे हमाले थे, वो ले लिया मैने, अच्छा अच्छा, जल्दी नुखळ पर आओ, तो फिर मैं चलता हूँ, मैं ड्रॉप कर देता हूँ, अरे ने ने, मैं चला जाओंगा, आँँ गया, अंकल, अब मैं चलता हूँ, आँटी, मैं चलता हूँ, आज तर चीज़ों के भाव ज़िए, ये सरकार आने के ना काफी फरकार है, हाई, चलती से बैट जाओ, बाबा की ओफिस जाने का टाइम हो गया, जो हुकुम सरकार, जैसी है आपकी मरजी, ये हेडलाइट और इंडिकेटर, दोनों बदल दो, नया माला इसमें है, ये अच्छा, हम लोग पास में ही है, उस दिन चे तुम्हारा जखड़ा हुआ, मुझे नहीं लगता कि वो ट्राइर की वज़े से हुआ, उनके नकली नोट के धंदे के बारे में, भाईया ने पुलीस को बताया है, और बात यहीं कटब नहीं होती, वो मेरा हाथ मांगने के लिए मेरे घर पर भी आया था, तब भाईया ने उनकी बहिजती की, इसे लिए पुचा भाईया को मारने के लिए और तुमने उन्हें लिफ्ट दे के बचाया, उन्हें लगा तुम भाईया के फ्रेंड हो, इसलिए उन्होंने तुम पर हमला किया, अच्छा, तुम बिल्कुल सही बूल रही हो, लेकिन फिल्हाल मेरे दिमाग में सिर्फ एकी बात आ रही है, और वो क्या है, तुम्हारी और मेरे बिश बायोलोजी वरकाउट हो गई है, यह क्या बायोलोजी, सब लोग तो केमिस्ट्री वरकाउट करते हैं, केमिस्ट्री वर कर दो कर दो कर दो चार्ल्स सर जाओ उसे बुलाओ जी ये चल सर बुला रहे है जाओ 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 बॉस ऑन रर माक अर्माक सेट गॉ अगर टाइमिंग यही रही तो सात्वी पोजीशन भी नहीं मिलेगी तो आज रात को ही घर चला जा मैं तेरे पापा से बात कर ले तो सुन तू जो मेडल जीतेगा वो सिर्फ तेरा नहीं होगा उसमें तेरे पापा का सपन और मेरा लक्ष भी होगा और मुझे नहीं लगता कि तू कर पाएगा सर मुझे एक मौका दीचे सर मैं टाइम सुधार लोंगा जाओ पोगल अगर तुम सच में मन्जिल को हासिल करना चाहते हो तो तुम्हें एक लवे बनना होगा जाओ देखा टाइम पिकप करने में कितनी मेहनत लगटी है देखा खेल में टाइम ही सबसे जदा इंपोर्टेंट है जाओ थोड़ा आराम कर लो भाई तू टाइम पिकप करेगा कि नहीं यह सूचकर मुझे डर लग रहा था मुझे यकीन था मैं टाइम पिकप कर लूँगा सर ने मुझे माफ कर दिया यही मेरे लिए बहुत है यहां पर सिर्फ पान ही मिलता है लुकोस के लिए आर को यहां से बाहर ही भागता है अचा गायतरी तुझसे मिली की नहीं थोड़ा आइस्ता बोल सर के कान बहुत तेज हैं इंसान को हमेशा कॉन्फिडेंट होना चाहिए लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस बिल्कुल नहीं ओके बॉइस अब चलते हैं शाम को पांच बजे फिर से यहीं मिलेंगे ठीक है जब भी प्रैक्टिस खत्म होती है तेरा कुछ न कुछ रहता है चल जा कौन है देखना जाके अहां एह कहा है तु और कहा रहूंगा उतनी दूर से तेरा खेल देखने आया हूं तु पूछ रहा है कहा हूं तो यह मोटर बस चंट पर खड़ा हूं तो यहां से मझे पिक अप कर लियो के टेंशन बिल्कुल नहीं लेना रिलैक्स रहना कौन था बेटा मुझसे मिलने मेरा दोस्ता है मुश्किल से तेरी टैमिंग सही हुई है और फिर से डिस्टब करने कोई आ गया हाई बोल बे तेरी आखों में देखकर बख बख करके मेरे दिल में शमाजा लुटती है मेरे प्यारे मुझे लगता है तु शायर बन गया है लव हो गया मुझे और गया तुझे येस कौन है वो अनलगी गर्ल से केंडिया हिस्टी डिपार्टमेंट कीरती नाम है नया नया स्टार्ट हुए चार दिन हुए लेकिन प्राबलम है उसका लब कंफर्म है या नहीं इसका थोड़ा सा डाउट है तो बिल्कुल फिकर मत कर हां मैं जैसा कहता हूं ऐसा किया तो वो कंफर्म मान जाएगी सोच कि तेरी महभूबा तेरे सामने है तू उसे एक बार देखके छुप जाता है जब तूसे नहीं दिखेगा तो वो तुझे ज़रूर ढूंडेगी ए गायत्री गाड़ी जाने का इंतजार कर रही है क्या जाओ तुम लोग मैं दूसरी बस में आ जाओंगी ठीक है ओके बाए जब वो अकेली हो तब तू उसके सामने हीरो की तरह एंट्री मारना तू भी है इसे कुछ करना है कि एक इर्थी यह बस नहीं चाहती मत जा हाँ हाँ पता है पता है वो लोपर कब से दीखना हमें ही घूर रहा है मुझे डर है उसे मेरे घर का पता न चल जाए आगे जाके बस बदल लेंगे वो गया है वो गई भाई यह बात है तुझे बात बताता हूं प्यारे है आज कल की लड़किया न हमसे बस यही चाहती है कि हम उन्हें घूरते रहा और अपनी आखों से दूर ना होने दे अइसा है कुछ करना है तुम नहीं है वरना हिला देता एक्स्चीज में प्लीज अरे सुना नहीं मेरे भाई प्यारे तु एक काम कर इस बर कुछ का तो हमारी दोस्ती खतम ठीक हो के बेटर लग नेक्स्ट टाइम एक काहां जा रहा है मेरे साथ मेरे रूम पर चल नहीं मेरे बाप लव करने वाले के बाइक पर नहीं चड़ना है वरोसा नहीं बीच रास्ते में छोड़के निकलने तो ऐसे सीन होने का चांस ही नहीं लोंगा किसी धरमशाले में रुख जाता हूं सुबह तैयार हो के ग्राउंड पर मिलूँगा बाइ नमस्ते भाई वेल पेटिशन के लिए गया था इसलिए थोड़ी देर होगा वह चोड़ भाई का है यहीं पर है चल कोच्ची के पार्टी को पता भेजा क्या नहीं भाई डिसी हमारी हरकतों को ड्रेस कर रहा है वो बैंक वाले लड़का जब से विटनेस बना है वो हमारे पीछे हाथ धोकर ही पड़ गया है इसलिए आपका इंतिजार कर रहे था हूं अच्छे साल से हमें इस धंदे में लेकिन आज तक ऐसा नहीं हुआ कि किसी भी पार्टी को माल लेट पहुंचाओ आज रात किसी भी तरह उस लड़के को ढूंड कर निकालो आज उसका फैसला हो जाना चाहिए कल रेस में जो फर्स्ट और सेकेंड आएगा सिर्फ वही एशियन गेम्स खेलेगा टाइमिंग ज़रूरी है पुगल हाँ आज पूरी रात हम लोग रेस्ट करेंगे हम सब सुबह जल्दी उठेंगे और थोड़ा वाम अप कर लेंगे और बेकार में टायड मत होना समझ गया है ओके लेट्स मूव तुम लग जाओ बोलो का एद्री तिनेश सुबह दोस्त की घर अन्ना नगर जा रहा हूं क्या कर गया था अभी तक नहीं आया उसका फोन भी नहीं लग रहा है मुझे बहुत डर लग रहा है देखाओ कि क्या बात है ठीक है उसका नंबर मुझे मेसेज करो ठीक है सर और सर गाओं से मेरे एक और दोस्ता है ठीक है जल्दी आजाना हो किसंग कर दो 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 किष्ण किष्ण कर दो कि अब मेरे पैसे कैसे मतरू तुम बरबाद हो जाओ तेरा बेडा करत हो जाए ऐसे भागने थे जैसे कुट्टा पीचे पड़ा हो मेरे सारे पैसे भीखेर दिये अरे कोई तो मेरी मदद करो मालिक मेरी मदद करने के लिए अरे ठीके दादी भगवान तुम्हारा भला करें पता नहीं किसे बादने के लिए वो शेतान भाग रहे थे झाल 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 पोच्छों से उठाया के नहीं जी भाई कुछ नहीं हुआ बोला ना चोड़ो बेटा मेरी बात तो सुनना सुनना मुझे बहुत डर लग रहा है कहीं तुझे कुछ हो ना जाए कल सुबा ठीक दस बजे रेश शुरू होगी मेरी और जब मैं ट्रैक पर उत्रूं तो तुम मेरे सामने रहना आओगी ना शूर बेटा खाना छोड़के तो कहां जा रहा है वोड़ी देर में आया माँ अभी अभी तो आया है फिर कहां जा रहा है बाइक पर जंटली डीसीपी साब ने मुझे बुलाया है इतनी रात को बाइपुकर संबल के मेरा दिल मुझसे शायद कुछ बोल रहा है क्या क्या बोल रहा है वो तुम्हारी और मेरी और तुम्हारी बाइयोलोजी वोक आउट हो सकती है हुआ हुआ है जूडिया पहन लेनी चाहिए तुम्हें बार-बार मार खाके चली आते हो तुम लोगों को तो चुली भर पानी में डूम मरना चाहिए लोगा तुजा के यह अधूरा काम पूरा कर कुछ और लोगों को लिजाना क्योंकि यह किसी काम के नहीं है आज तक कोई माई का लाल पैदा नहीं हो जो मुझे हराए अगर उससे मारते वक्त कोई भी पीच में आता है तो उसे भी काट डालना ए गोगा वो तंजावर वाला लड़का कहा मेलेगा उसको अपून देखता है भाई कर देखता है वो आई पी एड्रेस किसका है जरा एंक्वारी करो नमस्ते सर अहां आओ दिनिश तुम लोग जरा बाहर बेट करो सर बलो दिनिश सर आपी ने कहा था कि आप फेक नोट वालों को रोकना चाहते हैं आपके कहने पर मैंने अटेंप्टू मदर का केस किया लेकिन अब वो मेरे पीछे पढ़ गएं सर तुम्हारे दिवें उन चार फेक नोटों से हम उनके नेटवर्क का कुछ ने बिगार सकते हैं दिनिश उन्हें प्लान करके उठाना होगे और उठाएंगे भी कि कहा है वो आप बुगल को ढूंड रहें उसको तो मैंने गाउं भेज़ दिया अच्छा हमारे लड़कों ने पांच बज़े उसे ग्राउंड पर देखा और तू बोलना है गाउं भेज़ दिया सुनो उसे कुछ पारना सामने जूट नहीं बोलने का कुछ ग्राउंड पर कदम कज़े रखता है कराउंड बोलने कछपMusik अ किंदले बस्ता किंदले भ। किंदलेिह आटीटिंग् हा उाए गाइ उत्सा स Οका उारी घ 오akes। मैठी बाई को मेरा, मेरा, वैर्टी, उन्होंने इसे मार ला बेडी प्रूप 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 ये, हो प्रूप ये जा ये जाओ ए क्या हुआ ए कहा है तू क्या बात है बोलना दर को छोड़ लग गयी यार हम लोग सब जे जे हट्टरल जा रहे हैं तू भी हाजा चल दी कर दो कर दो तो कर दो कर दो कर दो आगजा उंट हैं तो भुसके प्रेश elongятель है कि वो आप से विल ले के अधाः आप पर उसको विश्वास था पर क्या आप उसे बचाप यह हम क्या हाँ अफीस के पास ही उसका कटल कर दिया हैं प्रेश कर बताईए आप क्या कर पाए आप उसे बचा क्यों नहीं पाए अब आपकी पूरी फोर्स क्या मेरे बच्चे को लोटा सकती है इसका जवाब दीजे सर आप उसे लोटा पाओगे जाये सर जाये आप जाये जाये जाकर उनके गुलावें करते रहे हमारे बैंक में एक सिक्यूर्टी वाला आपसे काबिल है जाये आप जाये सर आपसे कुछ नहीं होगा पता नहीं क्या चल था यार बहुत भूरी तरह मारा है क्या हुआ और क्या तेरे दुश्मनोंने सर का पैर तोड़ दिया सर का है टू वन फाइर रूम में हई। जब चोटा सा फ्रेक्चर है, ठीक हो जाएगा. तुमने उन लोगों से बेकार में दुश्वनी बोल ले ली. क्या-क्या सोचा था? क्या-क्या सपने देखे थे? सब खो गया, तु ये किन उल्चोनों में भास गया, बिटा। तुम्हार पापा के सामने क्या वो लेकर जाओगा। सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। सब भोलकर तु ग्राउंड पर जाएगा, और मेडल जीतेगा। आप लोग जो ये नोट देख रहे हैं, उसमें बहुत सारे नोट नकली है। आप लोग ही नहीं नहीं। ऑथराइज करंसी चेकिंग मशीन भी इन्हें मिस कर देती है। संपत के चापे हुए नोट इतने परफेक्ट हैं कि संपत के ऊपर कोई भी काउंटर पिटिंग का एक एफायर तक दर्ज नहीं है। उसका चापावा नोट और गशापे हुए नोट में कोई खास फर्क नहीं है। संपत कई तरह के प्रेंडिंग मशीन्स यूज़ करता है। He is a dangerous criminal। संपत के लिए सब कुछ ये काले धन्दे की दुनिया ही है। इंडिया जैसी extremely populated country के अंदर जाली नोटों का इस्तिमाल करना बहुत बहुत easy है। आप लोग ज़रा ये visual देखिए। Sir, please. हमारे देश में इस वक्त 1,965,000 करोड़ रुपय का जाली नोट मार्केट में खूम रहा है। पिछले एक साल में 600 करोड से जादा जाली नोट RBI ने पकड़ा है। 2012-2013 में 9.5 करोड रुपया। 2013-2014 में 19.7 करोड रुपया। हमारे जैसे पोपुलेशन वाले देश में ये जाली नोटों का धंदा चलाना बहुत ही आसान है। ये पैसा दुबई से आता है। इसी तरह जाली नोट अगर हमारे देश में फैलता रहा तो हमारे देश की इकनोमी डगमगा जाएगी। इसे बचने के लिए सरकार ने असरी नोटों को पहचानने के लिए बहुत सारे इंतिजाम किये है। चाली नोटों का धंदा एक कानुनन अपराध है। नकली नौटों के इस धंदे को हमें नजर अंदाज नहीं करना चाहिए। इसकी वज़े से हमारे देश की उन्नती की जड़े हिल सकती हैं। अभी आपने क्रिमिनल लोगों के जो कारणा में देखे, उन में से संपत एक है। लेकिन वो फरार है। कल तक वो वाइट कॉला बिजनसमेन मन कर हमारे सामने आता था। पर आज वो क्रिमिनल्स के लिस्ट में शामील हो चुका है। हमारे खास इंफॉर्मर वीजू ओराइजन और हमारे खास विटनस दिनिश। वो सिर्फ साथ 23 साल का था। और संपत ने उसे मार डाले। आपके आउडर्स का इंजार कर रहा हूं सर। अगर आप इजाज़त दे तो मैं सब को जड़ से उखाड़ दूगा। मिस्टर उत्तम कुमार, ऐसे नामचीन लोगों पर एमेडियेट एक्शन लेना पॉसिबल नहीं है। वेट कीजे, देखते हैं। धीरे से, धीरे से सर। अगर आप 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 सर। अगर में आप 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 अगर एक्षार एक्षार सर मेरा नाम देवराज है मैं जानता है आप इनके फिजिकल ट्रेनर है और ये पुगल है इसके फादर है सुब्रमन्यम जी तंजावर में एच्फाइब पुलिस टेशन में राइटर है बहुत ही अच्छे इंसान है जी हां सर भडल रेस में इसने नेशनल टैमिंग बीट की ह बॉडी में अगर कहीं जखम लगे तो फोन बंद नहीं होता कुछ अंजान गुंडों को उस दिन तुम भरी रोड उपर क्यों मार रहती है उनसे तुम्हारी क्या दुश्मनी है सर में वह पुगल जी सर एक रिक्वेस्ट है कल गेम खत्म होने तक आप इसे प्रोटेक्शन करने पड़ती है वेरी सॉरी सर अगर तुम प्रोटेक्शन चाहते हो तो स्टेट के स्पोर्स अथॉर्टी से बोलो कि वह हमसे बात करें लेकिन इस सब में दस देन लग जाएंगे मैं तुरंट तुम्हें को प्रोटेक्शन नहीं देशा प्रोटी खाया हुआ जिस महें डॉक्टर इसलिए अभी भी शरीर पत्थर का है तोड़ी सी चोट से फर्क थोड़ी पड़ेगा वह पुगल कहीं फरार हो गया है वह हमसे बचकर कहां तक भागेंगा अगर वह मेरे हाथ लग जा तो यह कौटन अपने हाथ पर लगा लो ब्लड रुख जाएगा अब उनका तो रुख जाएगा डॉक्तर लेकिन अब इसका बहेगा अरे इसे मारना कोई बड़ी बाद नहीं है एक छोटा सा घाव इसकी जान ले सकता है बस ध्यान रखना उसे मेडिकल ट्रीटमेंट ना मिले चलता हो भाई बाई गोगा बाई इंस्पेक्टर साब आए वह इस वक्त यहां क्यों है कह रहे थे अरजेंट बात करनी है ठीक है अंदर भेज जी आज के आज आप और गोगा बेहतर होगा यहां से कहीं दूर चले जाएए डिसीपी कोई सेक्रेट प्लैन कर रहे है इसका नतीजा क्या होगा मैं भी नहीं कह सकते है इसको यहां भागने के लिए बोल रहा है एक होगा तो दूसरे का खुसा इस पर क्यों उतार रहा है यह हमारी भराई की बात कर रहा है तुम्हारे अच्छे के लिए कह रहा हूं गोगा बाकि तुम्हारी मर्जी फिलाल कहीं और जाना में पर आई है यह आप कैसी बात कर रहे हो भाई उस बच्चे के डर से अपन भाग जाए उस लड़के ने मुझ पर हाथ उठाया है ए शान्त हो जा उसे जब तक जमीन में नहीं गार देता अपन कहीं नहीं जाएगा ए कोगा सुन अभी या रहना बिल्को ठीक नहीं है तु कहां है घर पर हूँ कोई कहां में क्या सुबत दस बजे इस टेडियम में पहुंच जा एक लड़के को उठाना है उसकी फोटो बेस दे बाकि मैं समाद लूगा क्या हुआ बेटा क्या का उन्हों ने उन्हें मैंने बहुत रिक्विस्ट की सर वह बिल्कुल सही कह रहे हैं सर खुद की रक्षा खुदी करनी पड़ती है क्या कह रहा है पूगल चली आईए अब क्या करेंगे सुन हम सीधा होटल जाते हैं वहां से कार्दी के घर जाएंगे हां एई तु एक काम कर सर को लोगे सीधे होटल जा अब मैं होस्पिटल जाकर सर का मेडिसिन लियाता हूँ अच्छा ठीक है सुन है संभल के जाना हां और सबसे कहना सब एक साथ रहें जी मैं उनसे कह देता हूं सर आजो सर संभल के है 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 आप आराम से पहुंच गए तेरे साथ रहेगा तु वो कैसे आराम से पहुंचेगा तु टी सीपी को मसका लगाने गया था एक तो गया अब तेरी बारी है टांग तो पहले ही तोड़ दिया इस बार पूरा पाहिच बनाऊंगा हेट पोस्त के पास खड़ा हो अगर तुझ में सचमुच जिगर है तो आके बचालीज है सार पुगल को मैंने बाइक से जाते हुए देखा ओके आल भी देए यह सर कंटेनर में डालो इसाइ क्या रे कोच, लड़कों को स्पोर्ट्स का ट्रेनिंग देना छोड़कर, गुंडागर्दी सिखाते हो क्या। देखे, आम लोग यहां किसी से लड़ने के लिए नहीं आये, हमारे लिए हमारा स्पोर्ट्स ही सब कुछ है। वा, क्या बात कही आपने। वो जिन्दा रहेगा तभी तो दोड़ पाएगा ना। एक छोटी सी खरोच लगी और खुन निकल आया ना। तब दे उसकी सांसे रुख जाएंगी। यह बात मुझे अभी पता चली। पर कोई बात नहीं। मैं उसे एक खाओ नहीं, उसके जिस्म को पूरे खून से नहला दूगा। सुनो मेरे भाई, हो सकता है उससे नाधानी में कोई गल्ती हो गई हो। लेकिन, लेकिन मैं तुम्हारे पैर पकड़ता हूँ। उसे माफ कर दो, उसे छोड़ दो। पुगल, नहीं नहीं बेटा, सुझा यहां से, पुगल। उठिये सर, उठिये। मेरी बात सुन, तु पुगल। पुगल। क्या हुआ बेटा, नहीं, नहीं, पुगल। आजा, आज तु नहीं बचेगा। हुआ हुआ तुम लोग अपना काम करो, वो समाल लेगा। हुआ तुम लोगधा। शुम लेटा हुआ यह हुआ forskह रा हुआ नह पुम हुआ पुम हुआ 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 आप हुआ भब घुआ हुआ हुआ गल! ठाँ! हुँ! अँच् हो! अँच! हुआ! हुआ? अँचridge हुआ? वोटाँ लिव जाँ! है दो? कि अ कि अ तेfta पिछ खस साख पस ही कि अ तोब कि अ इ fahren कि अ अ लग ए्व FOR िव हाई भॉ ROI प्रण्व सकत्या है हुआ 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 है तेरा और तेरे टीचर का दिन आज पूरा हो गया तू एक कदम भी आगे बढ़ा तो समझ यह कया हुआ है हुआ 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 है हाई! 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 ओुफ। यह, यह तुन्हें क्या कर दिया? तु यहां कैसे आया भाई तु ठीक तो है ना तुझे तो कुछ नहीं हुआ ना सुन पुगल जो हमें करना चाहिए था वो अब तुम करोगे मेरी बात ध्यान से सुन सर मैं आपकी बात मनने को तैयार हूँ कोई भी अपने गण यह उठा कर नहीं देता है लेकिन मुझे तुम पर पूरा विश्वास है मैं आपकी विश्वास पर आँच नहीं आने दूगा जब आपने मुझे ही चुना है तो मैं अपना फर्स निवाओंगा सर, सर सर, आपके सिक्यूरिटी की डिमांड पूरी हो गई है जाहिए आप रेस के तैयारी कीजिए All the best Bugal झाली करता है 1004 आपलाई सान जुनकाना चुमार्फेटा टूसी 2.5 आर्फेटांर बाई देड़ सांगाना जैप 10.0 आफ सुновरी alley आ två एंधालो एंधामार्फेटा तो मुंढे तुमार्फेटा टूसी नट लिम आर जुनकाना टार्फेटा साथ यहाँ पुगल आल दे बेस्ट बेटा सर जी मैं देव बोल रहा हूँ सर पुगल कहा है सर वह भी तयार हो रहा है रेस अभी शुरू नहीं हुए रेस खतम होते ही फोन करता हूँ ठीक है सर ठीक है हलो बेस्ट अफलक हुग प्राह आजारीजि़ राणीजम्नेटीट प्राहिए इस साथ पारिध लादोग सब्सक रॉठनोग लाइम लादो नादोग्टी साथ लादी अंधितने और अपन्यूर लादीटीन के लिए अबडेट्नेटेर समय भी बालिट्र लादीन अच्छान अज्ब्नेट लीबगव इंप five, seven to seven, ूजरेंदी रंकामुनाव sounding लेन बच्षिज रगू्अ्ट रागूल from लेखेखोग्स रगूल in lane no.7, बच्षिव नबर 880, रमेश हो अनले लेन बच्षिक रगॉल सी हो बच्षिक रदेखो अर्यान। ये खिर वेस वे फिर्टेने विदे विविव फिर्ष फिर्टान। फिर्टूर्म करें एफ चाहिए। झाल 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 आज के टेक्नोलोजी उतने डेवलप हो चुकी है जाओ विटे वो ठीक है तुम्हारा इंसार कर रहा है झाल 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 झाल